Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। I hope you all are very well. And आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली से आई हुई शिक्षक भर्ती के बारे में। Delhi Govt Aided School का ये एडवर्टीजमेंट है, जिसमें PRT, TGT, PGT, specialeducator, DrawingTR, LIBRARIAN के साथ साथ और भी काफ़ी सारी पोस्ट हैं। इसमें इन्होंने बताया कि लगभग सत्तर हज़ार के करीब आपकी सैलरी होने वाली है और आवेदन आपका बिल्कुल फ्री में होगा। तो चलिए देखते हैं एडवर्टीजमेंट कहाँ से आया है और कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है। तो आज हम अपने इस वीडियो में एडिट स्कूल में आई हुई वैकेंसीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन। जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख रहे हो, ये आया है रायसीना बंगाली स्कूल, जो कि सीनियर सेकेंडरी है। ये न्यू दिल्ली में है और एडिट स्कूल है। तो ये आप एडवर्टीजमेंट देख रहे हो, यहाँ पे डेट बताई गई है 9 जनवरी 2024 की। ये न्यूज़पेपर में इन्होंने अपना एडवर्टीजमेंट पब्लिश किया था और इन्होंने बोला है कि डिटेल एडवर्टीजमेंट के लिए आप स्कूल की वेबसाइट पे विजिट करें। पर हम प्रॉपर स्कूल की वेबसाइट पे विजिट कर रहे थे, पर अभी तक भी वहाँ कोई एडवर्टीजमेंट नहीं देखने को मिला है, इसलिए हमने ये शॉर्ट एडवर्टीजमेंट के ऊपर ही आपके साथ वीडियो साझा कर रहे हैं और इसी के बेस पे आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सभी डिटेल्स हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पोस्ट के बारे में बताया गया कि पीजीटी की पोस्ट है, जो कि history, physics, mathematics, computer science and Bengali. तो पे लेवल इन्होंने 8 बताया है, आप देख सकते हो। फिर उसके बाद टीजीटी की पोस्ट है। टीजीटी में English, Bengali, Hindi, mathematics, natural science, social science. आप देख सकते हो पोस्ट जो नंबर दिए गए हैं अलग-अलग हैं, किसी की 2 पोस्ट है, किसी की 3 पोस्ट है। और जो म्यूजिक टीचर है, ड्राइंग टीचर है और स्पेशल एजुकेटर है, इनकी एक-एक पोस्ट है। उसके बाद असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है, जिसकी 12 पोस्ट है।
LIBRARIAN की है और माली की है। तो आप देख सकते हो टीचिंग एंड नॉन टीचिंग दोनों स्टाफ की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन है ये। एजुकेशन एंड अदर क्वालिफिकेशन इन्होंने रिक्वायर्ड एज लिमिट सब इन्होंने बोला कि जो Delhi school education act and rule 1973 है उसके अकॉर्डिंग सब अप्लाई होंगे, चाहे वो एज का क्राइटेरिया हो, एजुकेशन का हो या कैटेगरी का, तो वो सब उसके अकॉर्डिंग अप्लाई होंगे। एल जो रिक्रूटमेंट रूल है वो इनके स्कूल की वेबसाइट पे मेंशन है, वहाँ पे आप देख सकते हो। ये स्कूल की वेबसाइट भी इन्होंने मेंशन की है यहाँ पे, इस वेबसाइट पे जाके आप डिटेल आर आर देख सकते हो। इन्होंने बोला कि ये प्रेफरेंस देंगे बंगाली कैंडिडेट को, और अगर वो नहीं मिलते हैं तो फिर अदर कैंडिडेट को लिया जाएगा। उसके अलावा इन्होंने बोला कि अगर कोई भी कैंडिडेट जो गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड में पहले से ही काम कर रहा है तो उनको अंडरटेकिंग लेके आनी है, वहाँ से एनओसी लेके आनी है और प्रॉपर चैनल के थ्रू उनको अप्लाई करना। अप्लाई करने के लिए इन्होंने बताया कि आपको ए फोर साइज जो पेपर होता है प्लेन पेपर पे आपको अपना बायोडाटा लिखना है, सेल्फ अटेस्ट होना चाहिए और उसके साथ जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं और आपको पोस्ट करना है। पोस्ट का इन्होंने यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है जहाँ पे आपको ये जो एनवलप पोस्ट करना है और एनवलप के ऊपर आपको जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट का नाम लिखना है। और अगर आप एक से अधिक पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको सेपरेट एप्लीकेशन फिल करना है उसके लिए। लास्ट डेट इन्होंने बताई है कि 5 फरवरी 2024 इसकी लास्ट डेट है और आपको अप्लाई सिर्फ रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट के द्वारा ही करना है। अगर आप किसी और अदर मोड के अप्लाई करते हो तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा और उसको अप्रूव नहीं किया जाएगा। और जो भी directorate of education government of NCT Delhi के रूल हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको सब कुछ यहाँ पे वेतन हुआ, चाहे एज का हुआ, क्वालिफिकेशन का हुआ, सब उसके अकॉर्डिंग काउंट किए जाएंगे। और इन्होंने सबसे लास्ट में लिखा हुआ है कि डिटेल एडवर्टीजमेंट के लिए please refer our website, but आप इनकी वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे कोई एडवर्टीजमेंट फ़िलहाल तो शो नहीं हो रहा, बट पूरा मंथ निकल चुका है, इसलिए हमने फिर आपके लिए इस पे वीडियो बना दिया है। बट इसमें ऐसा कुछ लगता नहीं है कि सब डिटेल दी हुई है इसमें, आप इसके अकॉर्डिंग ही अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। और अगर कोई आसपास का है तो वो इनके स्कूल में विजिट करके वहाँ पे अच्छे से जान सकता है, फुल डिटेल लेके फिर भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकता है। और एडिट स्कूल है तो पे लेवल इन्होंने अच्छा दिया यहाँ पे। इंटरव्यू बेस की वैकेंसी मिलेगी क्योंकि इसमें कोई पेपर नहीं होगा, इंटरव्यू के आधार पे ही आपका सिलेक्शन होना है। और कोई भी फ़ीस का इन्होंने एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी है, कहीं पे भी उसका जिक्र नहीं किया गया है। बाकी आप अगर चाहो तो एक बार स्कूल विजिट कर सकते हो और वहाँ से डिटेल ले सकते हो। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.